राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। मैं संगीता शर्मा bhakti bhajan riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं। तो भक्तों आज की वीडियो है कि राधा रानी की छठी कब है और उसकी हमें पूजा कैसे करनी है। तो आप सबसे पहले ladoo gopal जी और हमारी लाडो के दर्शन कर लीजिए। तो ये राधिका बैठी है, साथ में केशव और केशवी भी बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, हमें राधा रानी की छठी बनानी चाहिए या फिर नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग काफ़ी जगह पे लड़कियों की छठी नहीं मनाई जाती है। तो आप अपने घर के हिसाब से भी देख लें, अगर आपके घर में राधा रानी की छठी मनती है या फिर नहीं। वैसे तो हमें राधा रानी की छठी ज़रूर मनानी चाहिए, तो मैं तो मनाती हूँ राधा रानी की छठी, तो आप भी मना सकते हैं, क्योंकि बरसाने में और vrindavan में भी राधा रानी की छठी बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। तो हमारे कृष्ण भगवान भी बहुत खुश होते हैं कि मेरी छठी मनी है तो राधा रानी की भी छठी मन रही है, तो वो बहुत खुश होते हैं। तो आपको जरूर मनानी चाहिए राधा रानी की छठी। तो भक्तों राधा रानी की छठी कोई ज़्यादा कठिन पूजा नहीं है उसमें। जैसे हमने अपने ladoo gopal जी की छठी मनाई है, जैसे पाँच दिन हो जाते हैं, छठे दिन हमें राधा रानी की छठी मनानी है। जिस दिन राधा दिन राधा अष्टमी थी उसके आप छठे दिन, मतलब पाँच दिन होके छठवें दिन आप राधा रानी की छठी मना लें। तो सबसे पहले मैं बता दूं राधा जी की छठी कब है। राधा जी की छठी है शुक्रवार की और डेट है नौ तारीख। तो भक्तों हमें पूजा कैसे करनी है, जैसे हमने ladoo gopal जी को स्नान कराया था, पंचम रस से दूध में स्नान कराया था। अगर आपने ladoo gopal जी की मेरी वीडियो अगर देखी है, मतलब ladoo gopal जी की जो मैंने छठी की वीडियो डाली हुई है कि उनकी हमें पूजा कैसे करनी है। और छठी तो शाम के टाइम मनाई जाती है, क्योंकि पूजा उस दिन, क्योंकि कहीं पे भी जैसे हमारे घर में कोई बेबी होता है तो उस दिन भी छठी शाम के टाइम ही मनती है। तो आप भी, मैंने भी ladoo gopal जी की जो छठी मनाई थी शाम के टाइम में ही मनाई थी, और राधा रानी की भी हमें शाम के टाइम में ही पूजा करनी है छठी की। तो जैसे हमने सुबह में इनको स्नान कराना है, पंचामृत से स्नान कराना है, इनकी मालिश करनी है घी से, और उसके बाद हमें दूध से अच्छे से स्नान कराना है अपनी लाडली को। उसके बाद इनको नए वस्त्र पहनाए। वस्त्र आप अपने हिसाब से जो आपको अच्छा कलर लगे आप वो पहना सकते हैं। वैसे तो येलो कलर और ब्लू कलर आप पहना सकते हैं। हमारी लाडो का फेवरेट कलर तो ब्लू ही है, तो आप ब्लू भी पहना सकते हैं या फिर येलो, फिर चाहे तो आप कोई भी कलर पहना सकते हैं। आप अगर आपके पास बहुत से सोचते हैं येलो कलर तो बहुत सारे हैं तो हम और कोई कलर ले आए, तो आप कोई भी कलर पहना सकते हैं अपनी लाडो को।
तो देखती हूँ मैं भी कौन सा कलर पहनाती हूँ, येलो पहनाती हूँ या फिर कौन सा कलर, अभी तो मैंने भी नहीं सोचा है। तो देखते हैं कौन सा कलर पहनाते हैं। तो आपको ये करना है, इनको आपको न्यू ड्रेस पहनानी है, इनका श्रृंगार करना है अच्छे से, और फिर करनी है जैसे सुबह में आप इनको पंचामृत से स्नान करा दोगे, उसके बाद अपनी लाडली को ड्रेस तो आप सुबह ही पहना दें, उनको तैयार कर दें अच्छे से, उसके बाद पूजा कर लें। उसके बाद इनको आप कोई भी भोग लगा सकते हैं सुबह, इनको दूध, मिश्री या फिर ड्राई फ्रूट किसी भी चीज़ का भोग लगा सकते हैं, सात्विक होना चाहिए भोजन। और भक्तों हम जब शाम को इनकी पूजा करेंगे तो हमें किस चीज़ का भोग लगाना है, एक तो हमें कढ़ी चावल तो बनाना ही है क्योंकि छठी पे कढ़ी चावल बनते हैं, तो आप पूरी भी बना सकते हैं या फिर आप रोटी भी बना सकते हैं। और हमें अरबी की सब्जी बनानी है क्योंकि हमारी लाडो की फेवरेट है अरबी की सब्जी, तो हमें अरबी की सब्जी भी बनानी है। और खीर का भोग लगाना है, चाहे तो आप और कोई मीठे का भी भोग लगा सकते हैं, इसके अलावा आप और कोई भोग लगा सकते हैं। जो मेन चीज़ है वो मैंने आपको बता दी, एक तो कढ़ी चावल है, रोटी बना सकते हैं आप, चाहे पूरी बना सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। और खीर का भी हमें भोग लगाना है, आप फल का भोग लगा सकते हैं। हमारी राधा रानी का चीकू फेवरेट फ्रूट है तो आप इनको चीकू का भोग लगा सकते हैं। इसके अलावा आप जो मर्जी भोग लगा सकते हैं, भोग, भोग लगा सकते हैं। तो भोग होना चाहिए सात्विक। तो मैंने आपको बता दिया मेन आपको क्या भोग लगाना है, तो आप छठी पे वो भोग लगा सकते हैं। तो भक्तों जब शाम को आप भोग वगैरह लगा दोगे, आरती वगैरह कर लोगे, उसके बाद हमें राधा रानी की उतारनी है नज़र। तो नज़र भी आप जैसे काजल पालोगे, जैसे हमें मैंने वीडियो डाली हुई है कि काजल हमें कैसे बनाना है। जैसे हमने लड्डू गोपाल जी के लिए काजल बनाया था छठी पे, क्योंकि जब छोटा बच्चा होता है घर में तो उस दिन उनको काजल लगता है, ऐसी हमारी लाडो को भी काजल लगेगा। हमने लड्डू गोपाल जी के भी लगाया था और उसकी वीडियो भी डाली डाली हुई है कि काजल कैसे बनाते हैं। तो आप काजल पालेंगे, जैसे कि दीपक जला हुआ है, एक दीपक और जला लें आप, देसी घी का दीपक जला लें, उसके ऊपर एक चम्मच रख लें, वो चम्मच काली हो जाएगी तो वो काजल बन जाएगा। आप हल्का सा उसमें देसी घी का उंगली लगा के अपनी लाडो के आंखों में काजल लगाएं, कान के पीछे लगाएं और उनके पैरों के नीचे नज़र का टीका लगा दें, क्योंकि हमारी राधा रानी को बड़ी जल्दी नज़र लग जाती है, क्योंकि सुंदर ही इतनी है ये, तो आप उनको नज़र का टीका भी ज़रूर लगाएं। और आप नज़र भी उतार सकते हैं रात को अपनी राधा रानी की। और इनको इनके ऊपर न्योछावर करें, न्योछावर आप किसी को दान कर सकते हैं न्योछावर। और अपनी राधा रानी के लिए आप कोई गिफ्ट भी ला सकते हैं, जैसे न्यू बेबी होता है जब छठी पे उनके लिए कपड़े लाते हैं, खेल खिलौने मतलब खिलौने वगैरह लेके आते हैं या फिर कोई और गिफ्ट जो भी लाना चाहते हैं तो आप इनके लिए कोई गिफ्ट भी ला सकते हैं। और राधा रानी के लिए उस दिन आप ऐसे जैसे इन्होंने नजरिए पहने हुए हैं, मैंने तो लड्डू गोपाल जी की जब छठी बनाई थी तभी मंगा लिए थे तो मैंने इनको पहना दिए थे। तो आप इस तरीके के नजरिए भी ला सकते हैं। ये नजरिए इसीलिए होते हैं ताकि हमारे बच्चों को नजर ना लगे। जैसे हम अपने घर में जब छोटा बच्चा होता है उनके लिए नजरिए लेके आते हैं, ऐसी हमने ladoo gopal जी और राधा रानी के गले में और हाथों में ये नजरिए पहनाए हुए हैं। इनको नजरिए ही बोला जाता है। तो ये इजीली ladoo gopal जी के शॉप होती है वहां पे मिल जाते हैं, तो इजीली मिल जाते हैं। अगर आपके पास, आपके घर के पास भी इजीली ये मिल जाएंगे ये नजरिए जो होते हैं। और आजकल तो ये बने बनाए आ रहे हैं, इजी इसमें मतलब स्ट्रेचेबल होता है ये, तो आराम से डल भी जाते हैं। तो आप ये नजरिए लाएं, अगर नहीं मिले तो कोई बात नहीं है, आप इनको चांदी के, सोने के कोई भी गिफ्ट दे सकते हैं अपने सामर्थ्य के हिसाब से। और मैंने बताई दिया भक्तों आपको इनको क्या भोग लगाना है, क्या वस्त्र पहनाने हैं, इनकी पूजा कैसे करनी है। तो सिंपल तरीके की पूजा है, जैसे हमने ladoo gopal जी की छठी की पूजा करी थी वैसे ही हमें राधा रानी की छठी की पूजा करनी है। तो भक्तों आप भी राधा रानी की छठी जरूर बनाएं, अगर नहीं बनाते हैं तो आप जरूर बनाएं इनकी छठी। और इनको छठी पे भी झूला झुलाना है अपनी लाडो को, आप इनको झूला भी जरूर झुलाएं। तो भक्तों यही है आज की वीडियो की हमें लाडली की छठी पे पूजा कैसे करनी है, क्या भोग लगाना है। तो अब इस वीडियो का मैं यहीं पे एंड करूंगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। और भक्तों जो मैं छठी बनाऊंगी उसकी वीडियो तो आपके पास आ ही जाएगी, जब इनकी मैं शुक्रवार को जब छठी मनाऊंगी अपनी लाडली की। राधे राधे।